आखिरकार दोस्तों आप सभी का इंतजार अब फाइनली खत्म हो चुका है। आप में से बहुत सारे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स पिछले कई महीनों से नोकिया के अपकमिंग स्मार्ट टीवीज का वेट कर रहे थे और अब जाकर दोस्तों नोकिया ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है कि 6 अक्टूबर को हम फ्लिपकार्ट पर अपनी तीन नए स्मार्ट टीवीज को लॉन्च करने वाले हैं, जिसमें से पहली स्मार्ट टीवी होने वाली है नोकिया की 32 inch HD ready smart TV, दूसरी होगी 43 इंच फुल एचडी और थर्ड होने वाली है 50 इंच 4K smart TV. हालांकि दोस्तों मैंने 50 और 32 इंच वेरिएंट के रिगार्डिंग पहले ही वीडियो बनाकर बता दिया था कि आने वाले कुछ हफ्तों में ये टीवीज आपको इंडियन मार्केट में देखने मिलने वाले हैं। तो फाइनली यहां पर ऑफिशियल कंफर्मेशन आ चुकी है। और अगर हम इन टीवीज के launch date की बात करें तो ये जो टीवीज हैं ये 6 अक्टूबर को फ्लिपकार्ट पर लॉन्च होने वाले हैं। फ्लिपकार्ट पर ये टीवी जो है ऑफिशियली लिस्ट हो चुके हैं। हालांकि वहां पर आपको ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी, जस्ट कुछ हाईलाइट्स ही मेंशन किए गए हैं। हालांकि यहां पर ज्यादा दिन नहीं बचे हैं, बस 4 दिन और आपको वेट करना है। उसके बाद आपको इस टीवी के बारे में सारी जानकारियां मिल जाएंगी, यानी क्या स्पेक्स है, क्या प्राइस है, वो सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी जब ये टीवीज लॉन्च होंगे। इसके अलावा दोस्तों इन टीवीज की जो सेल है वो मेरे हिसाब से फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डेज के दौरान होने वाली है। अगर आपको नहीं पता दोस्तों बता देना चाहूंगा, इस बार इस फेस्टिवल डेज सेल में फ्लिपकार्ट और अमेजॉन की सबसे बड़ी सेल आने वाली है, जिसमें आपको स्पेशली इलेक्ट्रॉनिक्स के प्रोडक्ट्स पर काफी अच्छा और तगड़ा डिस्काउंट मिलने वाला है। तो अगर आप भी कुछ नया बाय करने की प्लानिंग कर रहे हो तो इस सेल का वेट करो और इसी सेल के दौरान उसे बाय करना, क्योंकि यहां पर आपको अच्छे डिस्काउंट मिलने वाले हैं। बाय the way guys, मैंने इस सेल को लेकर एक डिटेल वीडियो बनाई है, ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगी। इस वीडियो को एंड तक पूरा कंप्लीट जरूर देखना। अब चलिए दोस्तों यहां पर हम बात करते हैं कि नोकिया के इन टीवीज में हमें क्या कुछ मिल सकते हैं। हालांकि कुछ ही दिनों में ये सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, लेकिन अब मैं वीडियो बना ही रहा हूं तो आपको थोड़ा सा आइडिया दे दूं कि इस टीवी में हमें क्या कुछ मिलने वाला है और कैसे ये टीवीज होने वाली हैं। दोस्तों सबसे पहले यहां पर हम बात करते हैं नोकिया के 32 इंच और फुल एच डी 43 इंच वेरिएंट की। तो जैसे कि यहां पर आप इमेज में देख सकते हो, ये जो टीवीज हैं ये थिन बेजल्स के साथ आते हैं, लेकिन दोस्तों जो लोअर चिन है वो यहां पर थोड़ा सा थिक दिया गया है। नीचे आपको नोकिया की ब्रांडिंग मिल जाती है, बट दोस्तों यहां पर कहीं पर भी JBL का नाम मेंशन नहीं किया गया है। इसका मतलब ये दोस्तों कि शायद से इन टीवीज यानी 43 इंच और 32 इंच वेरिएंट में आपको JBL powered speakers नहीं मिलेंगे, इसके बदले यहां पर आपको नॉर्मल स्पीकर्स ही मिलने वाले हैं। अब यहां पर हो सकता है कि जो फ्रंट पार्ट दिया गया है, जो चिन है वो थोड़ा सा थिक दिया गया है, इसका मतलब हो सकता है कि यहां पर आपको फ्रंट फायरिंग स्पीकर्स मिलेंगे या फिर हो सकता है कि डाउन फायरिंग स्पीकर्स मिलेंगे। तो इसके बारे में कोई कंफर्मेशन नहीं है, जब टीवी लॉन्च होंगे कुछ दिनों बाद तो सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। इसके अलावा दोस्तों ये सभी टीवीज एंड्रॉइड सर्टिफाइड टीवीज होने वाले हैं। Android 9 Pie out of the box मिलने वाला है। इसके अलावा गूगल असिस्टेंट, क्रोमकास्ट और बाकी सारे ऐप्स का सपोर्ट ये तो आपको नॉर्मली सभी टीवीज में मिल जाता है, तो नोकिया के इन एंड्रॉइड टीवीज में भी आपको मिलने वाला है। इसके अलावा दोस्तों जिस तरीके से आपको बाकी सारे टीवीज में यानी 32 इंच और 43 इंच टीवी में जिस तरीके से वन जीबी की रैम और एट जीबी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है, सेम उसी तरीके से यहां पर भी आपको वही रैम और वही इंटरनल स्टोरेज मिलने वाली है। अब दोस्तों यहाँ पर बात आती है कि नोकिया अपने इस टीवी में क्या कुछ नया कर सकता है, क्योंकि हमने देखा है कि मार्केट में कुछ टीवीज ऑलरेडी जो लॉन्च हुए हैं वो बाकी सारे टीवीज के जैसे ही होते हैं, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वहां पर हमें देखने नहीं मिलता है। लेकिन जब बात आती है नोकिया की, तो नोकिया के टीवीज में हमें कुछ ना कुछ स्पेशल मिलता ही है जो कि बाकी अदर टीवी से थोड़ा सा डिफरेंट होता है। तो इस बार देखने वाली बात यह होगी कि नोकिया अपने बजट टीवीज में, वेल बजट तो नहीं बोल सकते क्योंकि अभी तक प्राइसिंग सामने निकल कर नहीं आई है, लेकिन अपने ये लोअर एंड टीवीज में क्या कुछ अलग देता है। वेल यहां पर जहां तक मुझे लग रहा है कि इन टीवीज में भी आपको आईपीएस पैनल मिलने वाला है, अगर डुअल बैंड मिलता है और इंटरनल स्टोरेज अगर थोड़ी सी बढ़ा के मिलती है तो डेफिनेटली अच्छी बात होगी। लेकिन ये सारी चीज़ें जब टीवी लॉन्च होगी तो पता चल जाएंगी। तो यहाँ पर मैंने आपको जस्ट थोड़ा बहुत आइडिया दे दिया है जो कि अभी तक मेरे सामने निकल कर आया है। बाकी जो डिटेल वीडियो है जब ये टीवी लॉन्च होगी तो मैं अपलोड कर दूंगा, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेलेक्ट करके रखना। इसी के साथ दोस्तों बाकी अगर हम बात करें 50 इंच 4K variant की, तो ये जो टीवी है ये नोकिया के 43 इंच और 55 इंच जैसा ही होने वाला है। बस यहां पर आपको सिर्फ स्क्रीन साइज डिफरेंट मिलेगा, बाकी सारी चीजें यहां पर भी आपको सेम मिलने वाली है। इसी के साथ दोस्तों खबर ये भी आ रही है कि मोटोरोला भी अपनी एक नई टीवी को लॉन्च करने वाला है। हालांकि ये टीवी कौन सी होगी, इसका नाम क्या है, इसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। फ्लिपकार्ट पर जैसे ये टीवी लिस्ट हुई आप देख सकते हो, एक इमेज यहां पर डाली गई है और कमिंग सून बता रहा है, तो इसके बारे में फिलहाल इंफॉर्मेशन नहीं है। मेरे हिसाब से मे बी ये मोटोरोला की नई सीरीज हो सकती है 2020 की, या फिर ये फ्लैगशिप सीरीज हो सकती है, इसके बारे में कोई आइडिया नहीं है। लेकिन जैसे ही कोई इंफॉर्मेशन मिलेगा मैं आपको वीडियो बनाकर अपडेट कर दूंगा। और हाँ दोस्तों, आप मुझे कमेंट में लिखिए, जरूर बताना कि क्या आप नोकिया के इन अपकमिंग स्मार्ट टीवीज में इंटरेस्टेड हो या फिर नहीं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।